सबसे पहले सबस्क्राइब करें और बेल आइकान दबाना ना भूले थेंक यू फॉर वाचिंग बिस्मिल्लाहि र्रह्मानि र्रहीम इस बिमार को है वह और उसके बिमार दा वो सब फिकर मन होते हैं यह हमार बिमार अच्छा हो जाओए यह नहीं कि हम तो हैं उसके साथ हम तो हैं उसके साथ उसके साथ उसके साथ उससे क्या पाइदा है तो ऐसा ना बने कि हम तो हैं कि नहीं हमें अल्ला को जवाब देना है कि हमने उसके तीन के लिए क्या किया हाँ ही जवाब देना पड़ेगा कि हमने अल्ला के दिन के लिए दुन्या में क्या किया क्योंकि रसुल स्लिव ने हर उमती को अपने काम का वारिस बनाया है जैसे बेटा बाप की जाइदात का वारिस होता है तो वो उसकी ये काम है हमने अपनी नादानी से इसको अपना हकी नहीं समझाए कि ये मेरा है मैं इसका वारिस हूँ मुझे इसकी दरूप पड़ेगी भी हाँ इसलिए मेरे भाईयो हम इस काम के वारिस हैं और हमारे लिए सबसे ज़्यादा जरूरी जो चीट वो हमारा अपना दीन है सबसे ज़्यादा जरूरी खाने पिने मकान सबसे ज़्यादा जरूरी दीन क्यों कि हर आदमी से उसकी कबर में पूछा जाएगा माँ दीनों का तुमारा दीन क्या है बताओ हर आदमी से काफिर हो, मुस्लिम हो, मुनाफिक हो यह सवाज है उसे कि तुम्हारा दीन क्या है बताओ तो अपना दीन बताना पड़ेगा तो दीन बना कर ले गया होगा तो बतावेगा दीन खोके गया है तो क्या बना होगा यहाँ बताना पड़ता है वीजा बताओ, पास्पर्ट बताओ, और टिकट बताओ, हो देगा दुन्या में आज़ा कोई एक सी इतना हुई ही फ़स जाएगा ऐसे ही कबर में पूशा जाएगा चाहिए आज कोई इसको समझे ना समझे, बात यही है बात यही है कि अपना दीन तैयार करना है सबस्थ नहीं दबात तो अब मैं यह अरद करना चाहता हूँ कि तबलीग क्या चीज़ है तबलीग क्या चीज़ है तबलीग चिला देने का नाम नहीं है चार महिने देने का नाम नहीं है कि दुन्या कोई काम चिल्ला चाहिए मैंने से होता ही नहीं है होता है किसे को दर्जी बनना होता कि मैं चिल्ले में दर्जी बन जाएगा चार मैंने में दर्जी बनेगा नहीं बनेगा तो चार मैंने में तब्लिग हो जाएगी यह नहीं होगी पिछले पहले तब्लिक का मतलब समझना है कि तब्लिक का क्या मतलब है तब्लिक का क्या मतलब है तो मेरे भाईयों खूब याद रखो खूब सुनो तब्लिक का मतलब यह है कि अपनी जिन्दगी की जिन्मेदारियों को जान कर उसे पूरा करना मौस्से पहले अपनी जिन्दगी की जिम्मेदारियों को जानना और उसे मौज से पहले पूरे करना भी तबलिग कि अपनी जिन्दगी की जिम्मेदारियों को जानो और मौज से पहले पहले उसे पूरा करो एक है अपनी जिन्दगी की जरूरत को जानना वो अलग है जिन्दगी की जरूरत खाना, कपड़ा, मकान, शादी, दवा, दारू ये जिन्दगी की जरूरत कहला दिया है जिन्दगी की मेनारी नहीं है जरूरत किसी के साथ ज्यादा होती है, किसी के साथ कम होती है जरूरत है और जरुवत उसको कहते है जो मौत पर खतम हो जाए जरुवत किसे कहते है जरुवत किसे कहते है मौत पर खतम अजमे को मकान के जरुवत है कि कब तक बोलो मौत तक फिर उपना मकान छोड़ के जाएगा जरुवत उसे कहते है जो मौत पर खतम हो जाए इसलिए उसकी फिकर दिलाने की जरूरत नहीं होती वो तो आदमी खुद ही करता है कि मेरी जरूरत है, मेरी जरूरत है, मेरी जरूरत है एक होती है जिन्दगी की जिम्मेदारी वो अलग है कि जिम्मेदारी के बारे में मौत के बार पूछा जाएगा कि ये जिम्मेदारी पूरी हुई नहीं हुई पूरी करके आये हो या उसको बर्बाद करके आये हो तुम्हें कहता तबलीग कि तबलीग जिन्दगी की जिम्मेदारी को पूरा करना मौश से पहले उसका नाम तबलीग हर मुसल्मान अपनी जिन्दगी की जिन्मेदारी को जाने और जिन्दगी की जिन्मेदारी को जानकर मौश से पहले पहले उसे शीक कर समझ कर पूरी करें ताकि अल्ला को जवाब दे सके कि मैं अपनी जिन्दगी की जिन्मेदारी पूरी करके आया हूँ यह तब्ली'll उसके लिए चिल्ले है, उसके लिए चार मेरे है कि हाँ, कि उसकी समझावे है, उसकी बारे में फिक्रावावे है कि मुझे जिंदगी कैसी गुदानी है उसके लिए चल्ले चार मेरे वो जिंदगी जो जगनाबche रसूल techniques ने हमको दी है उसके समझने के लिए उसका शूर पैदा करने के लिए चार मैने है कि जब ये चार मैने फिरेगा तो उसको समझ में आया कि मेरी जिन्दगी किया जिम्मेदारी है और मैं कहां जा रहा हूं मेरी जिन्दगी कहां जा रही है सच्छी बात क्याता हूं जब चार मैंने अच्छी लगेंगे रुख पलतेगा क्या होगा? रुख पलतेगा कैसा? कि दुन्या से आखिरत के तरफ रुख पलतेगा कि मैंने आखिरत के लिए नहीं किया है या मैंने आखिरत बिगाड़ी है या ये कब होगा? जब रुख पलतेगा तो फिकर होती है कि मुझे को अपने आखिरत बनानी है तो फिर वो आखिरत के बनाने में लगता है इमान समगता है, आमाल समगता है, अखलाक समगता है, गुर्बानी देता है, अपने गुनाओं को याद करता है हम से आकल पूछते थे निजाम उद्दिन में कि हमने तो रेलवे में काम किया है पर रिश्वत खाई है हाँ तो हम क्या इलाज है क्योंके रिश्वत खाने वाले पर लाना थे वो फजाईल की किताबों में सुना हम तो नहीं जानते किसने खाई है लेकिन वो किताबें ऐसी है कि वो किताब में से जबात कान पर पड़ती है तो वो फौर अबना असर करती है करन की तरह लगता है तो मसला पूछने आए है कि हम आमने इलाज बताओ तो हम उसको इलाज बताते है क्योंके तरीका यही है कि कोई बात हो जावे तो उस लाइन के लोगों से पूछो कोरट कचले का मसला है तो वकिलों से पूछो दवादारों का मसला है तो किसे पूछो डक्तरों से पूछो यह मजीवाजमाई से पूछेंगे यह नहीं डक्तरों से पूछो बिल्डिंग बनाना है बिलडरों से पोचो और दीन का काम है तो कि दिन्दरों से पोचो इल्मवालों से पोचो तके सही रहबरी मिले अब ये रुख पलता है कि हमने रिशवत काई है हमने दुका दिया है तो ये इस काम का बड़ा फाइदा है कि जब ये काम आवेगा जिंदगी में तो जिंदगी की सारी बुराईयां खत्व हो जाएगी वोल पाक जिंदगी मिलेगी क्या मिलेगी? पाक जिंदगी मिलेगी ये पकी बात है कि जो लोग इमान लाकर इखलास के साथ नेक अमल में लगेंगे ऐसे लोगों को दुन्या में जीने के लिए हम पाक पाक जिंदगे देंगे इनकी जिंदगें पाक हो जाएए गुनाओं से पाक हो जाएएए गुनाओं से तुबा कर लेंगे यह वादा है कि उनको जिंदगी गुदाने के लिए पाक जिंदगी देंगे इनकी जिंदगी महली अलुदानी होगी पाक हो जाएएए और और क्या देंगे आखिरत में उसका बदला बड़ा चाड़ा कर देंगे तो आखिरत का बड़ा बड़ा चाड़ा कर मिलेगा और जिन्दगी पाक हो जाएगी परेशानियों से पाक हो जाएगी किस से? परेशानियों से कि जिन्दगी परेशानियों से पाक हो जाएगी जिन्दगी गुनाहों से पाक हो जाएगी पाक पाक सिपते अंदर पैदा होगी कि परिशान या नहीं है, दुश्वार या नहीं है असान या है, दिलों में चेन आवेगा पाक जिन्दगी का यह असर है, कि दिलों में चेन आता है हापस में महबत होती है अस्वाब में बरकत होती है दूआ में कबूलियत होती है ये है इनाम अल्ला ताला के किस पर कि एमान और आमान की एक मेहनत हो रही है उस पर जिन्दगी पड़े तो कि अंदर की परेशानिया खतम हो जाएए और अंदर का चैन मिलेगा महबतें प्यदा होगी बाल बच्चों से महबत, दिशुदारों से महबत अपने आद्मियों से महबत महबत अल्ला का इनाम है और एमान की बरकत है महबत एमान की बरकत है जब जिन्दगें में एमान तयार होगा तो महबतें भी आवेगी कि जो इमाला के नेक आमाल में लगेंगे हम उनके दर्मियान में मुहबतें काइम करेंगे भी बच्चों से मुहबत, खांदानों से मुहबत जी हाँ मुहबत अल्ला का इनाम है ऐसे वैसे नहीं आती अल्ला डालते हैं मुहबत, नाराज होते हैं तो डालते हैं दुश्मनिया नफरते, ये पैदा होती है और जब जिंड़की पाक होती है, तो मुहबते होती है एक दुसरे की खूबियां देखते हैं, एक दुसरे की बलाई साहते हैं ये कहा तो पाग जिन्दगी जीने के लिए देंगे ये बरकत है फलानुहियन्नुहयातं तयबा पाग जिन्दगी के ये असराज जो मैंने बताए कि अंदर चेहना वेगा हापस में मुभबतें प्रदा होगी अवलाद में असबाब में बरकतें आवेगी दौाओं में कबूल ये तावेगी कि दौा मांगेंगे तो इनकी दौा कबूल होगी कि इनकी जिन्दगी ये पाक है समन्यारी बात या शो गई बैचे पैचे शो मत थोड़े वक्त के लिए तो आप हज़रात आने इसलिए आल्ला ताला के इनामात को अल्ला ताला के मददों को समझने के लिए ये रास्ता है क्योंकि जो कुछ होगा वो तो अल्ला की कुद्र से होगा अल्ला के इरादे से होगा, अल्ला के फैसले से होगा, अल्ला नहीं चाहिए का तो कैसे होगा अल्ला नहीं चाहिए के ये अल्ला के कब्जे में है, ये सब जानते हैं, इसके पीश में जितने हाला थे वो भी अल्ला के कब्जे में है, इसका इंचार कोई दूसरा नहीं है, कि भूज है, हायात और मौत का मालिक अल्ला, और हायात और मौत का मालिक अल्ला, और हायात और मौत के पीश में जितने हा निमत आएगी तो अल्ला की तरफ से आएगी मुसिबत आएगी तो वो भी अल्ला की तरफ साएगी वमा बेकुम मिन निमत फमिन अल्लाह तुम्हारे बाजू भी निमत आ रही है वो अल्ला की तरफ से आ रही है हाँ उसमें कोई टाकत नहीं है वो तो अल्ला का इसान है पिशले में ने कहा कि इस अमल से जिन्दगियों में इमान आया हमाल आये इखलास आया कि अब अल्ला जीने के लिए पाक जिन्दगी देंगे यह होगा तो तबलीग कि जिन्दगियों को पाक बनाना है समझ जाई लबाद तो जिन्दगी की जिन्मेदारियों को समझना और मौश से पहले पहले उन जिन्मेदारियों को पूरा करना अल्ला की एक दावत है बंदों को अल्ला के तरफ से एक दावत है बंदों को वो क्या दावत है वो दावत ये है कि वलतंजुर नफसु मा कद्दमत लिगत ये दावत है हर एक को मुलक का सदर हो मुलक का बाशा हो ताजिर हो प्रक्टजियों का मालिक हो कुछ भी हो उसके सब के लिए एक दावत कि वलतंजुर नफसु मा कद्दमत लिगत हर आदमें ये सोचा करें कि मैंने आने वाली कल के लिए क्या तैयारी की है ये दावत है एक कल आने वाली है क्यों बाई मेरी बाई समझ रहे हैं नि ये बेचे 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 निन निकाल गए आप ज्यान दोगे तो आपकी बरकत से बाद भी हमको मेरे अंदर आएगी कि खरीदर वो दे तो माल आता है तो खरीदर नहीं हो तो दुकान ठप तो आप खरीदर बनो तलबगार बनो ताके दीन की बात नहीं काम की आपके लिए आओं है कि आओं तो मैं क्या कह रहा था ये को याद नहीं है न गुल गए न इतने दिर में ये एक दावत है कि आने वाली कल के लिए क्या तैयरी की है ये बड़ी जबदस दावत है चौकाने वाली चौकाने वाली और हर इनसान को खाली तबलिग वालों को नहीं ये दावत हर इनसान को है कि वल तन्जुर नफसु मा कद्दमत लिगत हर आदमे सोच ले आने वाली कल के लिए क्या तैयरी की है एक कल है जो आएगी और ये इशिक कल है कि फिर उसके बाद कल नहीं है आद इत्वार है ना कल कल पीर का दिन है फिर उसके बाद कल कल आती है ये कल वो होगी कि फिर कल नहीं होगी इसलिए कहा इसको सोचा है मज़ात ने कि वज तन्जुर नफ्सुमा कद्दमत लिगत हर आदमी सोचा करे कि आने वाली कल के लिए क्या तैयरी की है कि कि वो कल एकी मतब आएगी फिर नहींगी फिर कल ही खत्म हो जाएगी नकल नपरसुमा वो क्या है कि वो मौत का दिन है या कियामत का दिन है कि मौत के दिन के बाद फिर मरने वाली की कोई कल नहीं है उसकी कल नहीं खत्म हो गई यहाँ यह बड़ी दावत है ALLAH की कि हर आत्म यह सोचा करे कि मैंने आने वाली कल के लिए क्या तैयरी कियी है पिस ने हमारी तब्लेख में यह दावत है कि हमारे बहुत आने वाली है कल उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए यह दावत है आने वाली कल के लिए क्या तैयारी की है उस कल के लिए क्या तैयारी होनी चाहिए दुन्या में जिंदे की गुजानने के लिए माल होता है क्या होता है? माल माल के जरी तैयारी की जाते है बकाम, यह वो, वो वो दूसरी सीथ अउलाद ये दो चीज़े होती है आदमे के साथ माल आउलाद माल आउलाद ये दुन्या की जिंदगी आबाद हो गई जिना माल आउलाद से आखिरत की जिंदगी आबाद करने के लिए क्या इसलिए दावद दिये कि माल आउलाद तो मौत तक के लिए है फिर मौत के बाद के लिए क्या है तो मेरे भाईयो मौत के बाद के लिए एक है एमान सबसे पहले क्या है कि मौत के बाद के जिंदगे को आबाद रखने के लिए और काम्याँ बनाने के लिए एमान है ला इलाह इल्म लाह यह पहला नमबर पहला सबग पहली जरूरत हाँ यह सबसे पहली जरूरत है कि जिन्दगी एमान वाली बने दिल में अल्ला से तालुक हो जावे अल्ला से तालुक हो जावे एमान का अल्ला से तालुक हो जावे अबादत का अल्ला से तालुक हो जावे यकीन का कि अल्ला ही करने वाला है कोई दूसरा करने वाला नहीं है तो अल्ला से तालुक हो जावे यकीन का अल्ला से तालुक परजा हो जावे खौफ का कि खुदा का खौफ दिल में आवे कि खुदा का खौफ दिल में आवे इमान बनाने के ये मतलब है क duy कै आखिर्ध मनाने के लिए सब से पहले इमान और इमान के ये मतलब है की ये कैसे मिहनत करो कैसे माहौल में रहो कि जिन्दगे में λλ elk subs Abend से तालुब प्याद हो जाए कि मेरा अल्लह है मेरा मददगार अल्लह है मेरा रोजी देने वाला, मुझे तंदूरु से देने वाला वो मेरा अल्ला है वो ही देता है और कोई नहीं देता अल्ला की नहमतों को याद करने से अल्ला का तालुप प्यदा होता है समन्ने आ रही बात कि अल्ला की नहमतों को याद करे कि मुझे अल्ला ना क्या क्या दिया है उसको याद करे उटते वैटते हर वक उससे खुदा का तालुप प्यदा होता है यह आसान तरीका है यह आसान तरीका है और सब्द के लिए है बना तो अल्ला से तालुप प्यदा करने के लिए اللہ کے نیک بندوں کی صحبت میں رہو हाँ तो اللہ کا تعلق پیدا ہوگا ये नहीं है तो ये नहीं है तो कि अल्ला के नहमतों को याद करो मुझे अल्ला ने ये दिया है ये दिया हदीसों में है कि अज्ञाम बिर रसूस अल्लाव लिए वसल्म जब सूने के लिए लेड़ते थे भी सूने पर तो ये कहते थे अल्लाव अल्लाव उस्कानी ना खवानी और अउओानी मैं उसका तरजम बेख़त हम आपको लेड़ता बिर फस्कानी तीरा शुकर है क्या शुकर कि तुने मेरी जडर्रमत पूरी कर दी आदमे, खाया पिया, अब लेट है यह होता है ने, लेट ना, खाया पिया कि अंब लेट ता हूँ हाँ, सोचो कोई काम होतो लेटेगा यह अभी नहीं इस कामे है कि नहीं सारे काम अलहम्द लिल्द पूरे हो गए है अब आराम का वक्ति अल्ला ने दिया है कि अल्ला तेरा शुकर है कि मेरे सब जरुवतें पूरी हो गई और तुने मुझे अस्रा और ठेकाना दिया घर दिया, बच्चे दिये यहाँ यह दूसरा अइसान उसको देख रहे हैं कि आदमी लेट यह अपने घर को देखता है यहाँ कि आल्ला तेरा शुकर है कि तुने मुझे त्षेकाना दिया, घर दिया कफानी वावनी कि आराम से सो रहा हूं मकान है पानी पहलने वाले बेटा पानी लाएगा यहाँ आपनगा कोल दो तो कुपनका कोल देगा हाँ यह सब आल्ला ने कर दिया है अराम है आराम है तो यह से चुम्ह याद करते थे इन बातों को कि अल्दा तेरा इसान ने तो ने इस अब कर दिया क्यों कि दुन्या में बहुत एशे लोग है कि ना उनकी जरूत पूरी होती है ना उनका ठेकाना है कोई शड़क पर है कोई रेल्वाइट शिष्णों पर पड़े होए है तो आप लाठी लेकर चल ज़ए है कोई पूछने वाला नहीं है भीक मांगे जिन्दगी उदाते है यह दो शड़कों के दर्में में खाली जगा पर लेट जाते है तिखाने आपने दो रोड के दर्में खाली जगा होते है उत में लेट जाते है बिष्टन नहीं है गर नहीं है कोई पानी पिलाने वाला नहीं है रात को तो उसको याद कर रहे है हुजू स्वाइट स्वाइट कि अल्ला तेरे बहुत बंदेश है ना गर है ना दर है नठेकाना है, नगो कोई पूर्थने वाला है को तेरा शुकर है कि नहाराम के साथ अपने बाल बच्छों में लिटा हो यह तरीका है यह अल्ला से तालुख पैदा करने का कि जो कुछ मुझे दिया है किसे ने दिया है? अल्ला है ने दिया है इसलिए अल्ला से तालुक पैदा करने के लिए उसकी नेमतों को याद करना ये दावत है तो जो नेमते तुम्हारे साथ है उसको याद करो कितने लोग इस पिताल में पड़े हो ये हैं कि हाँ एद गई, रमजान गया वो इस पिताल में है शोचो, कितने लोग जल में है हीदें कीदे जा रही हैं, वो जलों में है और अल्ला ने हमको आसानी कर दी कि अपने बाल बच्चों में है, खाने पीने में ज़रूतें पूरी हो रही है तो अल्ला से तालुक पैदा करने का एक तरीका ये है कि उसे खाप पीकर अल्ला को नहीं भूलना कि अल्ला ने खिलाया पिलाया तो अल्ला को भूल गए कि नहीं फर्माया वस्कुरू नामत अल्लाह अलेकुम तुम वो नामते जो तुम्हारे साथ है उसे याद किया करो ताकि अल्ला का तालुक प्यदा हो तो पहली दिन्मेदारी आखिरत बनाने के लिए एमान की है किरामे माली कल के लिए क्या तैयारी की है कि एमान पहले है ला इलाह इलालाह मुहम्मद रसुल अल्लाह ही है एक और उसे स्वा कोई नहीं है वही नफ़ नुक्सान का मालिक है वो यहायात मौत का मालिक है किसी के हाथ में कुछ नहीं है दोका है अगर कोई समझे एमान बनाना है इसले एमान की मेहनत करनी है किसी मेहनत करनी है हमारी यह मेहनत एमान की मेहनत कहलाती है बहुत आसान बहुत थोड़ी लेकिन बहुत असर होता है हुम ये प्यत्ते के गोलियों के दाए हुम ये प्यत्ते के गोलियों के दाए हुम ये प्यत्ते के गोलियों के दाए हुआ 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 काम. लेकिन उसका अशर और कि उसका अशर बहुत ज्यादा हो। कि उसका अशर होगा कि आ आहरत की तैयारी करने की टाकट आ जाएगी. यह उसका अशर है. छिज़ीडृ हाँ. आँखों का यलाज होता है तो आँखों में देखने की टाकट आती है. है यह नहीं बात कानों के बिमारी हो तो कानों में सुनने की ताकत आती है मैदे की बिमारी है उसके लिए तो मैदे में हज़म करने की ताकत आती है तबलीग में कि तबलीग में अल्ला को राजी करने की ताकत आती है जाती है कि मेरे से अल्ला रादी हो जाए मेरा आमल दूरुस्त हो जाए यह तबलीग में होता है और आमल हसान असान तो आपके सामने बताने कि वो ये ये करा करो ये रोस करो ये हफ़ते में करो ये मुएने में करो ये साल में करो बहुत छोटे छोटे लेकिन असर ये असर बहुत भारी होगा हौ comics ये सारी जिन्दगी की बुराया और एमाया निकल जाएगे यह लोगा यह लोगा है, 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 आडिने मुहबत है तो उनके काम आँसान होजाते हैं अबा आए यह है अबा आए तुछ अबा सब काम कर देगा क्यों कि अबा को बेटे से मुहबत है परके ली अबा जबते है стать ले अबास05 गरो दो ता खिन्ला का आजा गा정 और अल्ला की मुभबत ऐसी है कि वो खतम नहीं होगी बाकि जितनी मुभबत हैं वो वो खतम होने के लिए जी हाँ अल्ला की मुभबत खतम नहीं होगी इसलिए मेरे दोस्तों हमाने आखिरत बनाने के लिए सबसे पहले इमान दिया है पुसिमान की यह मेनत है, रोज यह करो, हफ्ते में करो, मैंने में करो, साला में करो काफी हो जाएगा अब इतनी ताकत पैदा हो जाएगी इंशालला अगर सही बगुजारा है तो हराम से बचने की और खुदा के फर्जों पर काइम होने की यह ताकत बेदा होती है कि हराम से बच जाएगा और दूसरा क्या देखो याद ने रखे ना हमारी बार अपनी मजलिस को एशा समझो जैसे मदरसे में कोई सबक पढ़ा रहा हो तब तो उन्हें अशे कुछ लेके जाओगे वरना तमाशा हो जाएगा तो मैं यह कह रहा था कि अगर सही वो सोनों के साथ बच गुजा रहा है श्यार मही ने तो आइमान में वो ताकत पैदा होगी कि वो हराम से बचने वाला हो जाएगा यह भाई यह हराम में ने करता मुझे अल्ला से दर रहे दूसरा कि दूसरी ताकत यह पैदा होगी कि वो अल्ला के फर्जों को अदा करने वाला हो जाएगा अब उसकी नमाजे ठीक हो जाएगी जो छूटी है वो भी अदा करेगा हमारे लाके में एक आदमी था कारोबारी आदमी था माला रादमी था उसने बीस बरस की नमाजें कजा पुड़ी कितनी? बीस साल की नमाज एक यह क्यों? कि अपनी जहालत में नमाजी नहीं पुड़ी अब तबलिग में गया फजाईले नमाज सुने नमाज का अजाब, नमाज का सवाब नमाज की वरकते, नमाज का सवाल क्यामत में सबसे पहले यह बाते रोज, तालीम में तो उसको तोबा हो गई, मैंने तोबा किया आलला, मेरे इतने नमाजे गई है तो हमारे रोजाब की बातें बातें करने वाले बयान करते हैं कि नवाफिल भी पौड़ो, फराइद भी पौड़ो अलला के रास्ते में निकलकर छूटी हुई नमाजें भी पौड़ो यह आती है बाद हिदाया तुम्हें, रवानगी की बातों में तो उस्नी है वो तो अब उसने अपना ये मामूल बनाया था कि रोजाना मगर्ब से लेकर इशा तक मस्जीद में रहता था अपनी छूटी हुई नमाजें हिसाब करके पढ़ता रहता तो बीश वरस की नमाजें पढ़ ली किसी को कहा भी नहीं वो तो जब उसके मनने के वक्त आया तो अपने भाई से कहा उसे भाई ने हमको बताया ऐसे सुनी सुना ये बात नहीं है उसकी भाई ने मुझे बताया था कि भाई का ये हाल था कि बीश वरस के नमाजें फौथ हो गई थी इस तबलीग की वरकस से उन बीश वरस के फर्जों के अदा करने की ताकत बदा हो गई तो छुटी वी नमाजें हिसाब कर इसे जोगों के करद वोता है नहीं तूसका हिसाब रहता है ये इतना दिया इतना दिया अब इतना बाकी है जब पूरि उगह गई तो बताया वी इस वरस के नमाजें बाकी थी आल्गने पूरी कर दी और मैंने तूबा कर ली कि अब नमान नहीं जाएगी फिर उसका इंदिकाल हो गया इसलिए हम यह कहते हैं तरगीब में कि अगर वक्त सही लगा तो मेंने कि अधिये वली हो जाएगा अल्ला चाहे तो वली भी हो जाएगा अल्ला के लिए क्या मुश्किल है वली बना दे नेक बना बना ले लेकि इतनी इस से तो गया ही नहीं है कि अल्ला के फर्जों में अदा करने की ताकत आजाएगी अल्ला के हराम से बसने की ताकत आवेगी कि अभी यह चीज़ हराम है नहीं करते बसकी ताकत आगई क्योंकि हराम से बसना फर्जों को अदा करना ये अंदर की ताकत से है बाहर की ताकत से आदमे दिन्दार नहीं बनता लालत से दबाव से दिन्दारी नहीं आती इमान से यकिन से खौफ से दिन्दारी आती है खुदा का खौफ आया आखिरत का खौफ आया अब दिन्दार यावीगी दियमा खाइदा है कि हर मशीन अपनी अंदर की ताकत से चला करती है या बाहर के ताकत से को मशीन चलती है या गाड़ी चले हुए धक्का तो तो कितन देगा वो तो मशीन अपनी अंदर की ताकत से काम करती है इस तरह हर मुसल्मान अपने अंदर की ताकत से दीन का काम करेगा अगर अंदर की ताकत कमजोर है तो उसका दीन कमजोर होगा वो हराम में भी भजाएगा नमाज भी छूड़ जाएगी जकात भी ने होगी यह सार क्यों? कि अंदर ताकत नहीं है और अंदर ताकत है तो कि अंदर ताकत है तो यह बाते पैदा होगी हज़त फर्माती थे हर गाड़ी अपनी रोशनी में चलती है हर गाड़ी अपनी रोशनी में चला करती है हर मुसल्मान अपने इमान की रोशनी में चलेगा उसके इमान में रोशनी आई तो गुना, सवाब ये उसको समझ में आएगा रोशनी में अंदीरे में क्या समझेगा ये फरमाते दें कि हर मुसल्मान अपने इमान की रोशनी में चलेगा जैसा हर गाड़ी अपनी रोशनी में चलती है एमान की रोशनी पैदा करने के लिए दीन की मेहनत है कि दीन की मेहनत से, अबादत करने से, जिकर करने से, तोबा करने से, अंदर रोशनी आती है समझ में आ रही बाद उसने 20 बरस के नमाजे पज़ा पुड़ी है और किसी से कहा भी नहीं है, वो खौब पैदा हो गया यह लगा कि दुमाद का जवाब देना है, सबसे पहले दुमाद का इसाब होगा एक आदमी और था, इसलिए लाके का था, साओ चिंजा का उसने चार मेने लगाए शार मेने लगाने के बाद गर जाकर 18 बरस की जगात दी है यह भी शही बात किरा हूँ कितनी इसाब अठारा बरस की जगात, वो बिल्दर था बिल्दर बहुत कमाते हैं तो लोग दीन नहोने की वज़े से कमाना जानते हैं, लगाना नहीं जानते कमाना किहां कमाओ, लेकिन लगाओ, कमा करके कहां लगाना है तो दीन लगाना भी बतावेगा, और कमाने के तरीके भी बतावेगा इसलिए दीन सिखना जरूरी है कि दिन कमाने का ये तरीका है लगाने का ये तरीका है तो आदमी दुन्या और आखिरत में काम्याब बनेगा कि लगाने के तरीके भी बताए और कमाने के तरीके भी बताए दिन ने तो उसने घर जाकर के कितनी जकात? अठारा साल की जकात निकाल लिजा कर रियो जकात अल्ला का फरीदा है जकात ये अल्ला की तरफ से दिया हुआ फरीदा है और ये अल्ला का हक है जकात गरीब का हक नहीं है ये तो अल्ला का हक है जिसे नमाद अल्ला का हक है हज अल्ला का हक है रोजा अल्ला का हक है जो नहीं करेगा वो खुदा का कुनेगार होगा जी हाँ तो जकात अल्ला का हक है अब उसके अदा करने के टाकत नहीं उपने कमाईयों में लगे हुए हैं अब आई तबलिग वो तबलिग में वक्त लगा वो शही वक्त लगा जिस मैंने का नहीं कि हम नहीं करें कि इन्शालला कर शही लगा है वो शही चड़ा है तो अल्ला ऐसी तुबा नसीब करेंगे कि फराइज अदा हो जाएंगे हराम से बचने वाला हो जाएगा ये तो होगा हराम से बचना मामूली बात नहीं है हराम से बचना मामूली बात नहीं है रसुलुल्ला सुल्ला सुल्ला सुल्म फर्माते है कि इत्तकिल महारिम तकुन आबदन नास तो हराम से बचने वाला सबसे बड़ा अबदन नास तो हराम से बचने वाला सबसे बड़ा अबदन गुदारे उसने ज्यादा قुरान नहीं पड़े ज्यादा नौफिल नहीं पड़े लेकिन जिन्दगे को हराम से बचाया है उसको ये बचारत दे रहे हैं रसूर आदमे हराम चुट जाता है प्यार लग उसको हलाल बरकतों के साथ देते हैं हराम में बरकत नहीं होती इब याद रखो हराम में आता है ज्यादा क्योंकि हराम के राष्टे बहुत है हराम के राष्टे बहुत इसलिए आता है ज्यादा लेकिन बरकत होती नहीं अंदर ओमाल की खासियत ये है या माल आता भी है और अपना राशता निकाल लेता है जिस राश्टे साया है उसी राश्टे से जाएगा जिसे मसल में जो बुर्दू में कि पानी अपना रास्ता निकाल लेगा पानी मटका तूट गया कि पानी कहां जाएगा कि पानी अपना रास्ता निकाल लेगा होता है नहीं कि पानी पानी का मटका तूट गया ठंकी उलट गई कि पानी अपना रास्ता खुछ निकाल लेगा ऐसे माल अपना रास्ता निकाल लेता है कि जो हराम से आया है वो उसी रास्ते से निकाल लेगा गलत रास्ते से आया है गलत रास्ते पर जायेगा शही रास्ते से आया है शही रास्ते पर जायेगा ते गाईदे की बात है इसलिए खुदूस अल्ला सलम्म ने इसकी तर्गीब दिये कि इत्तकिल महारिम तकुन आबद अन्नास कि तू हराम से बचने वाला हो जा फिर तू अल्ला का सबसे बड़ा अबादत गुजा रहे है यहाँ हदीसों में आता है प्रजाईल सदकात में पढ़ना कि बाद लोग ऐसे आमाल लेकर आएंगे बड़े बड़े जैसे पहाड ऐसे आमाल लेकर आएंगे लेकिन काम्याब नहीं होंगे क्यों? कि वो दुन्या में उन्हों देखा हराम हलाल की परवानी हराम आया तो हराम भी कर लिया जी हाँ तो वो अप्री हराम में पकड़े जाएंगे इसलिए इस काम की बरकत है ये कि जिन्दगी में से हराम निकल जाता है हुकुक अदा करने वाली बन जाते हैं क्या बन जाते हैं? कि मेरे उपर किसी का हक न रहे जिसका हक है उसको मिल जाए जिस पर मैंने ज्याती कि उसको माफे मागू मेरा एक दोश था साथी था इसकूल का साथ रहे फिर मेरी लाइन न लग हो गई उसकी लाइन न लग हो गई मैं मतले समझा लगया उसकी लाइन बिगड़ गई बहुत तेज था बहुत तेज माबाप भी डरें इतनी जिंदगी बिगड़ गई हमारे बंबई में एक दफा इस्तिमा होने लगा उसको क्या हम तो दोनों साथ थे तो जारा मेरी इज़त क्या करता था मेरे सामने ज़्यादा बोले नहीं तो बंबई में इस्तिमा होने लगा तो हम उसकी दावच चला रहे थे तश्कीली गश कर रहे थे एक गश होता है नहीं तश्कीली कि लोगों से वक मागना है लोगों को तयार करना है तो हम तश्कीली गश कर रहे थे उसकी उसकी जगह पर हम पहुंच गए तश्कीलिकस में वो चाही पिरा था होटल में जहां हो गहता था था मैं उनके बाएग कुरिशे पेट गया तुम जान दा मुशाती है एक इस्कुल के जा मैंने उनका नाम लेकर काम रहा है मंबज में एक इस्तिमा हो रहा है नमा दमाद कुछ नहीं बंबज में इस्तिमा हो रहा है आप इरादा करो एक चिल्ला लगा लो क्योंकर चैरमेनी की दावत तो दर बारी लगे है थोड़ी दिर सोचा और सोच कर कहा कि बीच दिन जाओंगा ठीका बीच दिन जाओंगा सिल्दा नहीं पुरा होगा हमने कबूल कर लिया यही से उनके बीच दिन भी बहुत है जी हाँ एक बात याद रखो कि आदमी कितना ही गुनेगार हो उनसे नाउमीद नहीं होना चाहिए अल्ला उसको ठीक करेगा और जो जितना अपने गुनाहों में तेज होता है जब वो इस रास्ते पर आएगा तो इस रास्ते में भी तेज होगा जीसे गुनाहों में तेज था इस रास्ते में भी तेज हो जाएगा क्योंकि वो तो हिम्मत वाला है हिम्मत मा लग रही थी अब आप दावत देंके तो उसके पलट जाए कि हुँ पहले उस लुख पर जा रहा था अब इस लुख जा रहा है दावत की खुबी है कि वो आद्मी की रुख को पलटती है पहले गुनाहों में, जोर्जाती में अब इभादत में, खित्मत में लोगों के नपाप पहुचाने में इसमें लग जाएगा किसी डरेगा नहीं तो कब वीज दिन जाओंगा चुना से वो वीज दिन गिया वीज दिन लगाए फिर वापस आया तो बीमार हो गया उसको वीज दिन में नदामत हुई अपनी जिन्दगी पर पस्तावा हुआ कि मैंने जिन्दगी बिगआड़ी है इसको हिदायत कHeyton कि अल्ला दिलों में पस्तावा डाल दे कि मैंने जिन्दगी बिगआड़ी मैंने अपने लिए कुछ खे लिया मैंने कहने बलतंजुर नफसुमा कत्ड मतलिखत अब उसको नदामत हुई, बस्तावा होने लगा, तो वो लोगों को बुलाता है, बई चछा के बेटे को बुलाओ, फलाने को बुलाओ, गर्वानों से का है, तो गर्वानों के सबकी क्या जो रहते हैं, कि मुझे उनसे माफी मांगनी है, यहाँ, अब माफी पर आया है, अल् अबलिग में होता है, यह उसको अपने गुनाहों पर अदामत और पस्तावा होता है, अल्ला से माफी मांगता है, अल्ला के बन्नों से माफी मांगता है, जिन जिन का हक है, उसके बारे मुझे उसको फिकर होती है, कि इनका हक है मेरे उपर, तो मामला साफ करता है, यह होता ह तबलिग में जो हमारे राष्टों के मिहनत करेंगे हम उनको जो हमारे दीन के मिहनत करेंगे हम उनको अपने राष्टों की हिदायते देंगे अल्ला के राष्टे सुबल सुबल से क्या मतलब है सुबल से मतलब यह है कि अल्ला उनको जन्नत के अमलों पर डालेगा किस अमल पर जन्नत के अमल पर डालेगा तोबा जन्नत का अमल है तोबा जन्नत का अमल है काफिन ने भी तोबा की कुफर से जन्नत में गया गुनेगान ने तोबा की के जन्नत में गया जो हमारे रास्तों की मेहनते करेंगे हम उनको अपने रास्तों की नहवरी करेंगे जन्नत वाले अमाल पर लगाएंगे तो सबसे पहले तुबा मिलती है कि मेरी खाता लाँ माप कर दे लोगों से जो कुछ हो ये वो माफी हो जावे फिर अपने नमाजें कज़ा हुई है जकाते बाकी हैं वो ये सब किस्से होते हैं जकात वाले ने जकात दे दी रोजे बाले रोजे हम लोग अमरिका में थे 1980 में एक साल की जमात में अज़र रहमतुल्ला ने ने एक बड़ा इस्तमात एकिया था अमरिका में उसकी मेहनत के लिए सारी दुन्या की जमातों ने मेहनत की सारी दुन्या की जमातों बहुत अच्छी मेहनत हुई उस मेहनत में हम लोग वह रही थे साल पर तक्रीब अज़र नो में ने अमरिका में ताइव में इंगलें में यूनिवर्स्टिय वहां बहुत है आप जानते हैं उस साल में सत्तर हजार लड़के आरबों के वहां यूनिवर्स्टिय औरे में दाखिल थे हमारे साल लगाने के जमाने में तो हम उनके पाइज जाते थे उनको दावबत देते थे तो हमारे साथ काम में लगते थे, काम में लगते थे, हमारे नुसरत करते थे, जैसे हमारे नुसरत करते थे, जैसे हमारे नुसरत करते थे, तो हमारे नुसरत भी करते थे, हमारे काम में लगते थे, फिर जब हमारे नुसरत भी करते थे, हमारे काम में लगते थे, फिर जब हम बहुत साल हो गए असी की बात कर रहा हूँ जब वह आए तो जैसे आजकल रमजान गर्मियों मैं आ रहा है मैं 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 रमजान आ रहा है बहुत है प्रभू ऐसे उसी मैं उन मैं ता हो तो मुझे कहने लिए वो युनिवर्श्टी के अरब लगशा हमारे तो रोजे फौट हुए है अब हमें समझा है रमजान क्या है क्यों फदाइल रमजान、 फदाइल नमाद फदाइल comenz आट फदाइल अ… ये अंदर कुछ पेदा करता है जिसे ती फदाईल पड़ो हमारे तो रोजे फौट हुए है पढ़ने के जमाने में रोजे नहीं रखे ये उन्युश्यों में अब हम रमान में जमातों में हैं तो क्या हम रोजे कजा रखें रमजान में तो रोजे कजा हैं वो तो रमजान के होते हैं रमजान के अलावा कि रोजे हम इस सफ़र में कजा करें जो हमारे छुटे हुए रोजे, अभी है उनकी दिलों में आया जी हाँ, ये रोजे कज़ा करने चाहिए ये अल्लाग की तरफ से रहबर ही होती है तो हमको नहीं मालूं किसके रोजे गई है, किसके नमाजे गई है वो तो उसको खुट खटकती है अंदर जब इमान तयार होता है, तो गउना खटकता है जिसे फांस चुब गई न तो आपको फांस चुबेगी हाँ, चैन नहीं होगा, ये मुझे फांस ज़गी है ऐसे जब इमान तयार होता है, और कोई गउना होता है तो वो गउना अंदर खटक पैदा करता है और इमान में रोशनी नहीं होती तो दिल जो है सुन हो गया है जिसे कोई बदन यूँ सुन हो जाए अब पीन मारो तो कुछ नहीं लेकि अगा बदन में हरारत और गर्मी है और पीन मारे हाँ तो चुबेगी पीन इस तरह अब अंदर इमान तयार होता है इमान की रोशनी होती है तो गुना चुबता है मेरा ये गुना है मैंने ये किया है हदिसों में हैं कि गुना क्या गुना क्या चीज़ है फरमाया गुना वो चीज़ है जो तेरे दिल में चुबन पैदा करे जब इमान की रोषनी पुड़ेगी और दिल सुन हो गया था अब उसमें घर में आई तो गुना बरदाश ने होता अंदर छुपता रहता है मैंने ये किया है मैंने ये किया है हाँ, खटकता रहता अंदर ये इमान बनने के निशानी है इमान हाँ पिर गुना दिल में नहीं रहेंगे तोबा करेगा अल्ला से माप करा लेगा तो चैन हो जाएगा तो हम कहें कि हमारे रोजे गए हैं वो रोजे चुब रहें अंदर रोजे अंदर चुब रहें पहले नहीं चुबे हाँ कि पहले ये बात नहीं थी ये दोशनी पैदा नहीं हुई अंदर तो अब रोजे चुप रहे थे तो मुझे मसल़ा पूछने आए कि हमारे तो रोजे गए हैं रोजा कजा करें मैंने का रोजे तो कजा करने ही चाहिए क्यों कि हुकम अल्ला का यह है कि आदा नकर सुआ तो कजा करो तो बीमार है रॉए तो बीमार बीमाली के बज़ने के बाद करें मुझे मसाफिर हैं तो सपर के बज़ने करें तो जिसके रोजे कजा कर बदके हैं मगर तुम इस वड़ तोá मे उनसे कहा है मैंने हमारे मैंना अंदूस्तान गणाओना गर्म बहुत होती है तो गर्मे में तुम सफर भी करोगे, रोजा भी करोगे, तो मुश्किल है इसलिए जब तुम्हारा सफर पूरा हो जाए और तुम सही सलमत अबने जगा पहुंच जाओ वह जितने रोजे कज़ा हुए है उसे आईश्ता आईश्ता अदा करना ये तरीका आसान है कज़ा का कोई मुकरर वक्त नहीं है जब चाहो अदा कर सकते हो अल्दा ने आसानी किया तो ये उसको समझाया तो ये मिशाले है कि अंदर कोशीद पैदा होती है तो आज में अपनी जिंदगे का रुख पलड़ता है नमाजों की तरह आता है रोजों की तरह आता है जकार देने की तरह आता है तोबा की तरह आता है अपने अवलाद को तीन दार बनाता है ये भी होता है कि मेरी अवलाद मालबार बने कोई बात नहीं, कि नहीं, अब दिन्दार ही आई ये, तो अपनी आउलाद को भी दिन्दार बनावेगा, और हुकम भी ये ये, जैसे हुकम है नहीं कि आखिरत के लिए क्या तैयारी की है, ऐसे एक हुकम और है, उस अब के लिए, या यूह अलजी रौादीन आमनू, कूँ अन्फुस कम वाहलीकम नारा, एए एमान वालों, अपने आपको, अपने आउलादों को, घरवानों को दोजड़ भी ये उकंदे, जैसे सर्दी गर्मी से बचाते हो, जैसे सर्दी आरी बच्छों के लिए सर्दी का सामान गर्या है तो गर्मी का सामान करता है आदमी तो जिस तरह सर्जी, गर्मी, तंदुरुसी, बिमारी, राहत इसका इंदिजाम करते हो हुकम ये कि अपने अवलाद को दिन्दार बनाओ दिन्दार बनाओगे तो वो अल्ला का भी हक पहसान है, तुम्हारा हक भी पहसान है क्यों दिन्दार बनाओगे ये असर होता है कि हरेका हक है, अल्ला का हक है, माबाब का हक है, सब का हक है तो पैदा होगा तो माबाब को माबाब समझेगा, अल्ला को अल्ला समझेगा क्यों कि बेटा दिंदर हो गया बेटा दिंदर हुआ यह बीवी दिंदर हो गई तो वो दिन के कामों में मददगार बनेगी दिन के कामों में मददगार बनेगी कि दिन का काम करो हम मददगार है तो वरते मदद करती है दिन के कामों में वो दिन नहीं होता तो रुकावट डलती है रुकावट डलती है यहाँ वो गुनिकर होती है रुकावट डलके इसलिका कि अपने घरवालों को दिन्दार बनाओ ताकि वो तुम्हारे काम में तुम्हारी मददगार बनकर उनके भी आखिरत बने तो हमारी भी आखिरत बने ये भी एक हुकम है तबलिग में निकलने के बाद ये फिर घरों में भी दीन आना शुरू हो जाता है घरों में दिनदारी आई गरों में नमाज होने लगी घरों में जिकर होने लगा तिलावत होने लगी बच्चे सुन्द के मताबिक खाते हैं, पीते हैं, पिर दिनी तालिम पाते हैं, तो फिर इतात हो ताबिदारी के साथ रहते हैं, तो पूरे घर में सुकून, कोई जगड़ा नहीं, कोई कजिया नहीं, क्यों दिन्दारी आ गई, हदिसों में कि जब घर में जाओ, तो अपने घरवालों को सलाम करो, घरवालों को, बच्चों को सलाम करो, कि सलाम करने से तुम्हारे अंदर और घरवालों के अंदर मुभबत प्यता होगी, सुन्नत की बरकत है, कि अस सलाम आ लगे को, बीबी को सलाम किया, बच्चों को सलाम करते थे, हदीशों में कि बच्चे बैठे हुए हैं, खेल रहे हैं मर्रालस सिब्यान फसल्लम अलेहिम कि बच्चों पर से गुजरे हुदू सरनब बच्चों को सलाम कि असलाम अलेकुम तो वो बच्चे हैसे हैं जो जवाब देते बिल्कुल छोटा बच्चा नहीं दूद पीता यह जिन में जवाब देने का शौर है उन बच्चों को सलाम करो तो वो बच्चे भी जवाब देंगे और जब वो घर में दाखिल लोगे तो भी सलाम करेंगे तो घर में सुन्नत की बरकत आएगी क्या यही गर में सुन्नत की बरकत आएगी वो सुन्नत की बरकतों में से यह है कि मुहबब प्यदा होगी यहाँ तो इसका सलाम करो गर में दीन आएगे यह तरीके बताएगे इसने हमारे बड़े फर्माते हैं गर में तालिम करो فضائل کے جو bاتیں में सुनते हो बचों को सुनाओ अगर किताब नहीं पड़ह सकते हो तो बचों को सुनाओ यह थी थो किताब में यह बात आई थी अगर रोजान एक एक बात भी पहुंच जाएगी तो उनको नफ़ा होगा घरों में तीन लाना जिसा गरों में बाजार से चीज़े ले जाते हैं खाने की पीने की राहत की बाजारों में से मसाजिद आखिरत के बाजार है मसाजिद क्या है मसाजिद आखिरत के बाजार है यह दुनिया के बाजार है यह जरुट की चीज़े मिलेगी यहां आखिरत की चीज़ा मिलेगी एक कितब हमें लिखा है कि मस्जिदें आखिरत के बादार है यहां से आखिरत की चीज़ा मिलेगी वो दुन्या की चीज़ा मिलेगी तो इमानवाला दोनों जगा बाज़र की चीज़ के लागए घर में देगा ये इसका तो रिवाद है इसका रिवाद नहीं है कि मस्जीद की चीज़ घर में ले जाओ जी हाँ तो मस्जीद की चीज़ घर में ले जाएंगे तो घर में आखिरत का चर्चा होगा आखिरत होगी अखिरत की बाते होगी जी हाँ इसने के ते गरों का दिन हर चीज का दिन रसुल सल्लाम दिया है हमारी यह जो मेहनत तबलीग यह एशी है जैसे आस्मान से पानी बरसा क्या हुआ पानी बरस गया पानी बरस गया तो हर चीज होगेगी जाफरान की जमीन में जाफरान होगेगा जोग की जमीन में जोगेंगे जी हाँ बाजरी की जमीन में बाजरा होगेगा गंदुम की जमीन में गंदुम होगेंगे चावल की जमीन चावल होगेगा पानी आना जरूरी है पानी नहीं है तो फिर कुछ नहीं है पानी नहीं है मुलक में मुलक सुखा पड़ा है सारे कारोबार ठाप हुकुमत भी प्रिषान हो जाएगी पानी नहीं है फिर Souls ने जब बढ़ना कि लिए खना फर्मानी की तो ओल्ला तो पानी बन कर दिया बरसों कहत साली रही हाँ पानी एक बुनियादी चीज़े राहत के लिए असली चीज़े कि पानी से हर चीज़ उग जाती है पानी से हर जरूरत पूरी होती है पानी में बड़ा नफा रखाए हमने आस्मान से मुबारक पानी नाजिल किया है मुबारक का मतलब है कि बहुत नफा है उसमें सारी जिन्दगी की दरूरतें पानी से बाबस्ता है तो जिस तरह पानी से सारी जिन्दगी की दरूरतें में असानी आती है तबलीग की मेहनत भी एशे है जैसे बारिश का पानी इस मेंने से तमाम चीजें जिन्दा हो जाएगी इमान दमाज, इलम जिकर, अखलाग ये सब चीजें इस से जिन्दा होगी एक मौमिन मौमिन बंगा जिन्दागी गुजा रहेगा, उसके अखलाग से लोग खुश होंगे, उसके अवाल से आखिरत नजाच वाली दुन्या कैसे मिलेगी? दुन्या बरकतों वाली मिलेगी याद रखो दुन्या बरकतों वाली अल्ला इमान की वज़े से बरकतें देते हैं इमान वालों को दुन्या बरकतों वाली मिलेगी यह नहीं कि भूखे में रहेंगे तबलिग करेंगे तो कि नहीं तबलिग की तो बड़ी बरकते हैं पूरी दुन्या में अल्ला ने एक खैर फैला दी आप अल्ला तब आपको तौफिक दे दुन्या में जाना आगे वो दिखना कि बगेर किसी पावर की अल्ला ने ये काम चलाया है कोई पावर है इसके साथ कोई फंड है इसके साथ कोई तरश्ट है इसके साथ कोई तरश्ट है वो चला रहा है कोई फंड है वो चला रहा है कोई पावर है वो ये काम चला रहा है ऐसा है कि नहीं कोई ताकत नहीं आपको लोग मिलेके में दिन्दार पाजामे वाले हैं। पुर्ते पाजामे बहुत हो गए हैं। में लोग दिन्दार बन गए हैं। सुथरे लिबाज पहनते हैं। क्योंकि सफेद लिबास सुन्त है उसे कुम्हारा बहतरे पुल्शाक की वो सफेद लिबास है इसी को पहनो इसी में अपने मुर्दों को कफना हो तो यो सुन्त वुद०ु सल्हाससलेम्मी जिन्दा हुई सफेद तो वो सोचे कि कुर्टे पाजा में बहुत हो गए यानि इमान दीन वाले लोग बहुत हो गए तो किस से हो गए अगर allah की गुद्रस्स सी होए? और दीन की महनत Сी होए? अल्ला की गुद्रत है वो असल और अल्ला ने दीन की महनत दिये जैसे allah की गुद्रस्साल में पिर पांद वर्ला ने पानी बरसाया तो जाफरान जो सब जिनसलिद हो गए हुए तो कुदर्से हैं अल्ला ने एक पानी बरसाया ऐसे अल्ला ने ये काम जिन्दा कर दिया कि आदमी हुआई जहाइड भी सला रहा है और नमाद भी पढ़ रहा है हाँ ऐसे पाइलोट है कि कैबिन में से अजान के आवाज आई कि अजान कोँ दे रहा है कि वो ही दे रहा है फिर जब उसे मुलाकत की तो का कि मेरे सिला लगाया इसलिए जब मेरी डूटी होती है इसके तो ये भी करता हूँ अपने नमाद भी पढ़ता हूँ अजान भी देता हूँ यहाँ एक रहा है और ये अल्ला की कुद्रे से चला है याद रखो किसी की ताकत से नहीं चला किसी फंड से किसी तर्ष्ट से किसी पावर से नहीं चला है तो किस नहीं चलाया है हमारे अल्ला नहीं चलाया है हर जगा अला इलाह इलाला मुहमद रर्सुल्ला अला इला इला इल्ला मुहम्मद रसुलुला अल्ला की ताकत है इसने हमारी दर्खास थे कि आप पड़े लिखे लोग हैं काम को समझने के कोशिश करें मैं तो आप ने साथियों को ये मशाद रहता हूँ कि सिल्ले तो लग जाएंगे चार मैने भी पोज़े हो जाएंगे मगर इतना काफी नहीं है आप पड़े लिखे लोग हैं काम को समझने के कोशिश करें काम है क्या यहाँ जब आप समझेंगे पड़े लिखे लोग तो उसका हक अड़ा करने के सूरते निकलेगी और रिवाजी तोर बर जिल्ला पुरा कहले मेरा तो जिल्ला पुरा हो गया बेकुश नहीं यह सा नहीं है कि जिल्ला भी एक काम के लिए है चार मैने भी एक काम के लिए है और यह काम कुछ एक काम के लिए है इसको समझने की दरुब़त है लोगों ने इस काम पर P.H.D. की है यहां मैंने पड़े हैं उनके मकाले यह उन्हेंने P.H.D. किये हैं तो थिजम नजाम मुझ्हिं नहादर घंदे नहादर M.H.D. 1918 पार वह बड़े-बड़े मकाले उनके आते थे तबलीग पर पी.H.D. किया है मस्तुरात के काम पर PhD किया है हाँ लोग सोच रहे है क्या हम ऐसे बुद्दू भने रहे है बच्छी लादिया बोरह होगा चार बच्छी नहीं आप पड़े लिखे हैं आप समझो इसको फिर अल्ला आपसे काम लेगा तो हुने PhD किया कि है क्या कहां से आ रहा है ये सारा तो तो अल्ला की तरफ से है एक दोक्टर थे तो वो इसकी तहकिक देए अटिकल डोक्टर थे वो हमारे भी एक दोक्टर थे उनसे पूछ पाच करें हमारे मेलिकल डोक्टर नहीं हो कहा कि हमार साथ तीन दिन लगा दो, चार जगड़ा खितम करो, तीन दिन लगा और फिर पूछना क्या कहे, क्यों कि काम तो काम से समझ में आएगा, बातों से कितना समझोगे, तेरना है तो फिर पानी में जाना पड़ेगा ना, या तेरने की बाते हैं को तेर लेगा, तेरने की तो तेर लेगा पानी में जाना है यह तो किसी किजा जाना पॉड़ेगा तो अमारे राक्रण जो दमात बाले थे हमाशा तीन दिन लगा हो फिर पूछना जो पूछना हो तूकर तीन दिन में पलट जाती ही बार अल्ला ने इसका हमें अशा असा रखाया इसलिए मैं आप जे बोज मालूम होता है ये काम इसका बोज होना ये हक होने की निशानी है ये भी याद रखो कि बोज हो रहा है तबियतों पर नफसे पर कि इसका भारी लगना ये इसके हक होने की निशानी है ये किताबों में लिखा है जो चीज जितनी हक होगी इतनी नफसे को भारी सामानों सारी देख सारी देख लोग बैठेंगे कोई बोज नहीं और हमाई तबलीग की बात होगी तो आदागर्दे में लोग ठक जाएंगे यह बहुत लंबी बात होगी यह बात खतम करो बोज पढ़ता है और पढ़ना चाहिए क्यों कि यह हक है अपका बोज होता है बातिल का बोज नहीं होता नाशिकानों के मजलिशों का कोई बोज नहीं राद दीन इसमें गुजर जाएंगे मुबाइल लेकर बैठेंगे कोई बोज नहीं फजाईली की किताब के तो बोज पढ़ेगा मुबाइल लेकर बैठेंगे कोई बोट नहीं पढ़ेगा और फजाईल की कितब सुनागे तो बोट पढ़ेगा क्योंकि फजाईल हक है ये बातिल है ये बातिल है तो बातिल में कोई जान नहीं होती और हक में हक में जान उती है जिसे मिल्षा पानी और खारी पानी समंदरों का खारी पानी उसमें ताकत ने होती उसमें जाला जाता है और मिल्षा पानी जमीन फाड़ देगा जी हाँ, वो ताकत वर होता है देखना आप मिल्षा पानी जमीन फाड़ेगा उसमें ताकत है, खारी पानी में नाकत नहीं है उपर चाएगा, उपर चल जाएगा समंदर की करीब जाता है, उप पानी चाड़ता है, फिर उतर जाता है वो कुछ नहीं करता हूँ क्यों? जो खारी है उसमें जान नहीं है इसमें जान नहीं है ये दाने को उगा देगा उसके जानदार होने की निशानी है कि पानी जानदार है कि दाने को उगाएगा वो नहीं उगाएगा और इस काम का बूज हो ना ये उसके हक होने की निशानी है इसलिए आप लोग समझदार हैं उसको समझो अच्छी तरह से यहां, अपनी समझ से काम ले ताकि दुन्या और आखिरत बहतर हो जावे दुन्या भी बहतर होगी, आखिरत भी बहतर होगी हुदूर्ण फर्माते हैं, मैं इसी चीज़ लेकर आया हूँ इसे कबूल करो, जिसमें दुन्या और आखिरत की खेर है इसलिए वो इसके PhD करते हैं है क्या ये लाखों आदमी चल रहे हैं कौन चला रहा है कहां से चला है कहां करो हम भी चाहते हैं कि तुम इसकी PhD करो ताकि तुम्हें खुदा समझ में आवे PhD करने से इनको खुदा समझ में आएगा हम भी कहते हैं हमारा खुदा चला रहा है, हम नहीं चला रहे है यहाँ, और ने गड़ में डाकू है और वो पाबन हो गया डाकू डाकू वो पाबन हो गया जमातों की खिद्मत करता है, नमाजे पड़ता है और वह इसको किस ने शुदा रहा इसको किस ने शुदा रहा और इसमें उटर गया समझने आए बार तो ये काम हक है उसका बोज जरूर आप पर पड़ेगा कि चार मैंने बोज बनेंगे चिले बोज बनेंगे तो ये उसके हक होने के निशानी है इससे खुश हो जाओ इससे खुश हो जाओ सहाबा के मवाइद में लिखा हुआ है कि हक भारी होता है हक कड़वा होता है हक कैसा होता है कड़वा कड़वी दवा की तरह है कड़वी दवा बीमारिया निकलती है हक कड़वा भी होता है भारी भी होता है समद्दार आदमी कड़ भी दौबी दौबी लेता है बच्चा नहीं पीता क्योंकि वो नादान है समद्दार आदमी कड़ भी दौबी दौबी लेता है क्या मेरी बिमारी का इलाज यही है तो फर्माया कि हब कड़वा भी होता है और भारी भी होता है क्या मतलब है कि सबर करो ताकि हग जिन्दगी में आ जावे मुसल्मानों की जिन्दगी में आएगा तो माहल में भी आवेगा दुन्या में आएगा इसलिए मुसल्मानों को दो हुकम है अपने दीन के पाबन बनो, अपने दीन के मददगार बनो हम पर दो हुकम है कि अपने दिन के पाबन बनो इमान के नमाजों के अबादतों के अखलाग के पाबन बनो और अपने दिन के मददगार बनो कि ये चीजे दुन्या में फैले उसकी मेनत भी करो इसलिए ये मेनत है इसलिए इस मेनत से ये चीजे फैल गई लोगे मन वाले बन गए यहाँ हामाल वाले बन गए, अखलाक वाले बन गए खिदमत करने वाले बन गए खिदमत करते है यहाँ डाक्टर भी है और खिदमत करते है मरीजों की, ऐसे डाक्टर है वरना तो कमाना तो खेर है लेकिन वो खिदमत भी करते है हमारे एक दोस्ट कि वो दाक्तर ही भी करे है और उटा कि मेरे पर टी-बी का मरीज आया आखिरी श्रेट पर थी उसकी टी-बी बताया बचेगा नहीं लेकिन गरीब मुसल्मान है तो मैंने उसको दवाई भी दी और पेशे दीए पेशे क्यों दीए कि भाई तू अंडा और दूद इस्तेमाल करना है क्योंके टी-बी के मरीज इसको ताकत देने वाली चीज़े खानी चाहिए तो कि अंडा और दूद ये भी इस्तेमाल करना है मुझे कहा कि मैंने अखरी इस्तेमाल पर बचेगा नहीं ये गरीब आदमी है पेशे हैं नहीं तो उसको दवा भी दी और पेशे भी दीए क्योंके उसको अंडा और दूद पिना था कि तो अंडा ताकत आवे जितने भी जिन्दगी बाकी क्यों तो मर गया बाद में मुझे बता चला और मुझे सबग दे गया ये क्या सबग दे गया क्या सबग दे गया कि बाद में मुझे को मालूम हुआ कि मैंने उसको अंडे दूद के जो पेशे दिये थे उसके गर में तो राशन के भी पेशे नहीं थे तो उसने अपने बच्चों को वो दूद अंडे के पैसे राशन में दे दिये वो दूद अंडे बगएर मर गया तो मुझे ये पस्तावा छोड़ गया कि मैंने उसको ज़्यादा पैसे क्यों नहीं दिये ये डाक्टर ऐसे डाक्टर पैदा होंगे तबलीग से कि दूआ भी दे अंडे भी दे और अंडों के पैसे भी दे और राशन नहीं हो तो राशन के पैसे भी दे क्योंकि मुसल्मान तो लगाने वाला होता है जिस तरह कमाने वाला होता है लगाने वाला भी होता है ऐसे किसे पर डक्टरों के ऐसे खिदमत गुदार कि हमें अल्ला की मखलू के खिदमत करनी है एकल क्यामत में ये काम आएगा कि अल्ला बंदे की मदद में होता है जब बंदा अपने भाई की मदद में होता है हदिसों में ने कि बन्लाज अपने भाई की मदद में होगा तो अल्लाई इसकी मदद में होगा तो अल्लाई की मदद लेने का ये तरीका है अखलाग, उसको अखलाग क्याते है कि हमारी जानमाल से दोसरों को फाइदा हो जाए ऐसे डक्टर पेदा हो रहे हैं ऐसे ओफिसर पैदा हो रहे हैं अल्ला का बतलो इस काम से जिन्दकी पलट रही है वो डक्तर भी है वो ओफिसर भी है अपने ओधे पर भी है इसलिए आफ़जरास से मेरी याद दें कि इस काम को आप करें और समझ के करें समझ कर करें कि है क्या जब गैर लोग इसके समंद के कोशिश करते है, P.A.D. करते है हमारा तो उमान है हमारा इमान है कि इस काम में हमारी दुन्या और आखिरत ये नजात है यह कि दुन्या के बरकात भी आएगई, आखिरत ये नजात भी आएगई इसलिए खुब समझे, खुब सम्झावें, अपने भाईयों को क्यों? कि जब से दिन का काम शुट गया है, दिन की समझ भी कट गयी है दिन का काम आ गया तो दिन ही समझ आईगी आजियो आजिए अबस उसको दिन के समझ देगा. इसलिए लाला से दिन के समझ भागे. और इस काम में अपने तरतीब से वक्त लगाने है. तरतीब इस काम की बहुत असान है. तरतीब बहुत असान. लाखों आदमी चलना है नहीं तरतीब, मुश्किल हो जट कैस चलती? तर्ती पर आ जाएंगे तो फिर वक्त लगना भी आसान और काम समझ में भी आवेगा काम को समझा भी लेंगे तो करेंगे इंशाला